दोस्तों आप सभी का स्वागत है current affairs funda के यूट्यूब चैनल पर। आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे RRB PO प्रीलिम्स में पूछा गया एक डीआई जो कि लाइन ग्राफ फॉर्मेट का है, डेटा कैसे रीड करना है वो चीज़ें हम यहाँ पर सीखने वाले हैं। अब देखिएगा, ये आपको कहा गया है production and demand of different companies. आपको एक से ज़्यादा कंपनीज दी गई हैं जिन कंपनीज का नाम है P company, Q company, R, S and T. तो ये अलग अलग कंपनीज हो जाती हैं और इनका प्रोडक्शन और डिमांड का हमें डेटा दिया गया है। देखो जो प्रोडक्शन वाला डेटा होगा वो आपका थोड़ा सा डार्क लाइन में होगा। ये जो डार्क आपको दिख रहे हैं लाइन, ये आपका प्रोडक्शन हो गया और डिमांड है वो लाइट कलर से है। अब देखो यहाँ पर हमें बीच में एग्जैक्ट नंबर्स नहीं दिया गया कि कौन सी लाइन किस नंबर पर है, उसके ऊपर नंबर नहीं लिखा है। ये आपको ग्राफ को रीड करना होगा और ग्राफ को पढ़ने का तरीका क्या होता है वो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ ताकि आप यहाँ पर एज सच कोई मिस्टेक ना कर पाएँ, ठीक है। अब देखो दोस्तों, इस ग्राफ में हमें दो चीज़ें दी गई। पहले तो zero, thousand, two thousand, three thousand, four thousand, तो ये जो हज़ार हज़ार के गैप हैं वो इनके बीच में हैं। अब जब गैप है तो बीच में लाइंस भी दी गई हैं। अगर मैं ज़ीरो और एक हज़ार के बीच में जो ये डार्क लाइन है इसके बीच में पांच लाइनें आ रही हैं, one two three four five. तो एक लाइन जो है वो 200 नंबर की है, 200, 200, 200, 200, 200, तभी सबको मिलाकर ये 1000 हो जाएगी। अब आप ये देखना कि अगर कोई वैल्यू इस लाइन के बीच में आएगी तब तो उसको आप 100 रीड करोगे, लेकिन अगर वो एग्जैक्टली इस पूरे लाइन पर आ जाएगी तो उसको क्या बोलोगे, 200 है। तो जैसे ये जो दिख रहा है ये बीच में है और ये देखो लाइन पर आ रही है, तो जब ये लाइन पर आ रही है तो ये पूरी पूरी कंसिडर की जा रही है 2000, और जब ये इन दोनों लाइन के बीच में आएगी, ठीक है, तो आप इसको एक पार्ट 100 मानोगे कि ये 100 आधा पार्ट है, इसके ऊपर का 100 होगा, नीचे का 100 होगा, मतलब मिड में अगर आएगी तो आप इसको 100 ट्रीट करोगे। अब देखो गाइस, ये जो लाइन है ना, ये आप देखो डार्क लाइन पे तो नहीं आ रही है, डार्क लाइन 4000 और 3000 के बीच में है, लेकिन ये वाला डेटा लाइन के ऊपर आ रहा है, तो आप इसको पूरा पूरा 200 मानोगे, ठीक है। तो कैसे कैसे रीड करना है वो आप समझ लो। जैसे ये 3000 यहाँ पर हो गया तो देखो 1 2 3, तो ये हो जाएगा आपका 3600, एक लाइन 200 के बराबर है ना, तो 3600 आपका ये वाला डेटा यहाँ पर हो जाएगा 3600। और जब आपके इन दोनों लाइन के बीच में वाली लाइन आ जाएगी तो आप इसको हाफ रीड करोगे 100, तो कितना हो जाएगा 1000, तो यही है 1 और 2, ये हो गया कितना 1400 और ये हो गया आपका 1500, तो इसको हम रीड करेंगे 1500। यहाँ पर भी आप देखोगे ये भी दोनों के मिड में आ रहा है, तो यहाँ तक तो 2000 है, 1 2 3, ये पूरा पूरा कितना हो गया 2600, और यहाँ पर हो जाएगा 2700, 2700। तो इस तरीके से ही हमें इस डेटा को गाइज रीड करना है। एग्जाम में अगर ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो डेटा आपको ऐसे करना है, ठीक है। अब मैं आपको इस डेटा को एक बार लिख कर बता दे रहा हूँ कि कौन सा डेटा किस चीज़ से एसोसिएटेड एसोसिएटेड यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है।
अब देखिएगा, जैसे पी के लिए अगर मैं रीड करूं, ठीक है, तो पी के लिए सबसे पहले प्रोडक्शन की बात कर लेते हैं, जो डार्क लाइन है। देखो ये कितना दिया, मिड में आ रहा है ना, तो ये एक हज़ार ये है, ये हो जाएगा कितना चौदह सौ और ये हो जाएगा पंद्रह सौ, तो ये प्रोडक्शन कितना हो जाएगा पंद्रह सौ, ठीक है, वन फाइव जीरो जीरो। इसके बाद यहाँ पर आ जाओगे, ये लाइन पूरी है, अगर आप देखोगे तीन हज़ार एक दो तीन, तो ये एक लाइन जब दो सौ के बराबर है तो तीन इंटू दो छः सौ हो गया, तो तीन हज़ार छः सौ, ये कितना हो गया छत्तीस सौ डेटा आपका, ठीक है। अगर आप आर देखोगे तो आर में पूरा बिल्कुल एक्चुअल लाइन पर आ रहा है और ये तीन हज़ार के बराबर है, तो इसको तो आप थ्री थाउजेंड रीड कर दोगे। यहाँ पर देखो ये लाइन इस पर आ रही है, इस लाइन के ऊपर, तो यहाँ तक तो चार हज़ार था, एक और दो, ये कितना हो जाएगा चौवालीस सौ, डबल फोर डबल जीरो। अब ये मिड में आ रही है, तो जब चौवालीस सौ ये था और ये मिड में लाइन है तो सौ और ऐड हो जाएगा, कितना हो जाएगा फोर फाइव डबल जीरो। अब ऐसे डिमांड का देख लो, डिमांड का थोड़ा सा लाइट में दिया है, तो ये कितना है टू थाउजेंड, तो इसको टू थाउजेंड लिख लो। अब ये देखो मिड में दी गई है, ये मिड में आ रही है लाइन, ठीक है, तो ये दो हज़ार है, एक दो तीन, ये हो गया कितना छब्बीस सौ और ये हो गई सत्ताईस सौ, तो कितना डेटा हो गया टू सेवन जीरो जीरो। यहाँ पर पहुंचोगे, ये भी देखो मिड में ही लाइन आ रही है, तो ये चार हज़ार था, एक दो और ये ढाई, मतलब टू पॉइंट फाइव, तो कितना हो गया ये आपका हो गया चार हज़ार, तो ये, और ये आपका हो गया एक लाइन जब दो सौ करा तो दो सौ, दो सौ, चार सौ और सौ पाँच सौ, तो ये कितना हो गया पैंतालीस सौ, ठीक है। इसके बाद इसको रीड कर लो, ये दो हज़ार था और ये इस लाइन पर आ रही है तो ये बाईस सौ की लाइन हो जाएगी टू टू डबल जीरो। बस डेटा रीड करना इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर तीन हज़ार है, एक दो तीन, तो ये कितना हो जाएगा छत्तीस सौ। अब इसी डेटा के ऊपर सारा क्वेश्चन आपका बन जाएगा, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि अब किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आएगी। अब आप देखिएगा, पहला क्वेश्चन हमसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, the demand of number of company P is what percent of the production of company R, ठीक है। हमसे यहाँ पर क्वेश्चन कहा गया है कि जो डिमांड दी गई है आपको, ठीक है, कंपनी पी की मांग कंपनी आर के उत्पादन का कितना प्रतिशत है। तो पहले कंपनी पी की डिमांड देख लो, पी का जो डिमांड है वो कितना है दो हज़ार है, तो पी का डिमांड है टू थाउजेंड, और कंपनी आर के उत्पादन का कितना प्रतिशत है, ये है कंपनी आर, कंपनी आर का प्रोडक्शन कितना है थ्री थाउजेंड, और कितना प्रतिशत है तो हंड्रेड लगा दो, आपका क्वेश्चन हो गया। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा two by three into hundred, मतलब कितना हो गया दो सौ बटे तीन। तो इसको कैसे करोगे, ये आपका आएगा सिक्स टाइम, फिर six times two by three, इतने परसेंटेज आपका आ गया। अब अच्छा, ओरल सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, ओरल देख लो। जैसे ये कितना था, ये था two thousand divide by three thousand, तो कितना हो गया टू बाई थ्री, कितना परसेंटेज होगा। अब आप ये बताओ वन बाई थ्री कितना होता है, वन बाई थ्री होता है thirty three whole one by three percentage, हम इसको यही तो लिखते हैं। अब जस्ट इसका डबल है टू बाई थ्री, तो इसका डबल कर दो, ये कितना हो जाएगा sixty six whole two by three percentage, ठीक है। तो ये ओरल सॉल्व भी ऐसे ही हो जाएगा, बट आपको स्टेप्स मैंने इसलिए बता दिए ताकि आपको समझ में आ जाए कि चल क्या रहा है, ठीक है। बाकी ओरली आप एग्जाम में इसको करिएगा, ठीक है।
बाकी यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आप देखिएगा, देखा है what is the ratio of companies having more demand than production to those having more production than demand. यहाँ पर लिखा है कि उत्पादन से अधिक मांग वाली, ठीक है, मतलब जितना आपका प्रोडक्शन हो रहा है उससे ज्यादा डिमांड आ रही है, कितनी कंपनीज ऐसी हैं। जैसे यहाँ पर देखो ये एक कंपनी पी है जिसका 1500 का प्रोडक्शन है, डिमांड 2000 की आ रही है, तो आप एक कंपनी इसको काउंट कर लोगे, ठीक है। तो ये कहा गया है कि उत्पादन से अधिक मांग वाली कंपनियां एवं मांग से अधिक उत्पादन करने वाली कंपनियों का अनुपात कितना है। मतलब हमें यहाँ पर वो कंपनीज देखनी है, number of companies having more demand than production, more demand than production, ठीक है। तो पहले तो आपको एक कंपनी पी मिल गई, यहाँ पर है नहीं है, आर में क्या है, आर में है आपका, एस में क्या है, नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है। तो आपकी दो ऐसी कंपनीज हैं जिनकी जो डिमांड है वो ज़्यादा है प्रोडक्शन से, ठीक है। अब आप उन कंपनीज का यहाँ पर डेटा फाइंड आउट कर लो, ये तो मुझे दो निकल कर आ गया, ठीक है। इसका रेशियो मुझे किसके साथ लेना है, number of companies having more production than demand, ठीक है। अब आप ये देखो क्या पहली वाली है, नहीं है, ठीक है। दूसरे वाले में सत्ताईस सौ की डिमांड है, प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, तो इसको कंसिडर कर लोगे। यहाँ पर पैंतालीस सौ की डिमांड है तो ये भी नहीं है क्योंकि प्रोडक्शन तो कम हो रहा है ना। डिमांड यहाँ पर बाईस सौ की है और प्रोडक्शन ज़्यादा है तो ये कंसिडर कर लिया जाएगा। छत्तीस सौ की डिमांड है, प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, ये कंसिडर, तो तीन यहाँ पर मिलते हैं, तो कितना हो जाएगा, टू रेशियो थ्री हो जाएगा इस क्वेश्चन में। कोई भी कैलकुलेशन ऐसा नहीं करनी, ग्राफ डेटा देखोगे और आप डायरेक्टली देखकर इसको बता दोगे, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा मेंशन किया गया है कि उत्पादन से अधिक मांग वाली कंपनियों एवं मांग से अधिक उत्पादन करने वाली कंपनियों का अनुपात आपको ज्ञात करना है, ठीक है। ये तो अभी पीछे वाला क्वेश्चन मुझे लग रहा है ये टाइप ऑफ मिस्टेक हो गया, ठीक है। इंग्लिश वर्जन देख लेते हैं, फिर मैं हिंदी में इसको ठीक कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर कहा गया है the production of company Q is approximately what percent of the demand of company S. हमसे कहा गया है कि जो प्रोडक्शन है कंपनी क्यू का, कंपनी क्यू का उत्पादन, ठीक है, वो कितने परसेंटेज होगा demand of company S, company S के डिमांड से, ठीक है। तो डिमांड की बात यहाँ पर कही जा रही है, ठीक है। तो आप यहाँ पर ध्यान से इसको देखो कि कंपनी क्यू का प्रोडक्शन कितना यहाँ पर हमें दिया गया है, ठीक है। तो कंपनी क्यू ये है और इसका उत्पादन है छत्तीस सौ, कितना दिया गया गाइस, छत्तीस सौ, ठीक है। और कंपनी एस इसकी डिमांड कितनी है, ये है बाईस सौ। ये कितना प्रतिशत है, बस ये क्वेश्चन सिंपल सा पूछा यहाँ पर गया। तो इसको देख लेते हैं सॉल्व करके, दो जीरो से दो जीरो आपके खत्म हो गए और इसको काट लोगे ये अठारह बार हो जाएगा, ये कितने बार हो जाएगा, ग्यारह बार हो जाएगा। तो कितना मुझे मिल गया, अठारह बटे ग्यारह इंटू सौ। इसको कर लो अठारह सौ बटे ग्यारह, इसको सॉल्व कर लो। ग्यारह से एक बार जाएगा, कितना बचा, सात बचा, सत्तर हो गया। ग्यारह से छः बार गया, छियासठ, चार बचा, चालीस हो गया। अब ग्यारह से तीन बार गया, तैतीस, सात बचा, फिर से सत्तर हो गया, फिर छः बार जाएगा, 163.6 आपका यहाँ पर राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद देखिएगा सभी कंपनियों का औसत उत्पादन आपको ज्ञात करना है। Find the average production of all the companies. अगर मुझे यहाँ पर एवरेज प्रोडक्शन निकालना है जितनी भी कंपनीज हैं, तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले तो टोटल प्रोडक्शन को ऐड करना होगा और कितने नंबर्स हैं कंपनीज के, one two three four five, five से मुझे यहाँ पर डिवाइड कर देना होगा। ठीक है, तो आप देख लो पंद्रह सौ, छत्तीस सौ, तीन हज़ार, चौवालीस सौ और पैंतालीस सौ। इनको देखो ओवरऑल करोगे, चाहे आप लाइन में एक बार कर लो, देखो ये सारे लास्ट में जीरो दिए तो जीरो हो जाएगा, ये सारा लास्ट में जीरो दिया तो जीरो हो जाएगा। पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह और पाँच बीस, तो जीरो, ये आपका टू हो गया। ये कितना हो गया, तीन और एक चार और दो छः, तीन नौ और चार तेरह, तेरह और चार सत्रह, तो कितना आ गया सत्रह हजार। सत्रह हजार को आप पाँच से डिवाइड कर दो तो कितना आ जाएगा आपका, पाँच से तीन बार पंद्रह, दो बचा बीस हो गया, पाँच से चार बार जाएगा तो पूरा पूरा बीस हो गया, दो जीरो, तो ये कितना आ गया चौंतीस सौ। ठीक है, तो इतना ही आपका औसत उत्पादन आ जाएगा। अब अगर आपसे पूछ लिया जाए कि औसत डिमांड कितनी है, तो वो लोग आप सबको ऐड कर लो और डिवाइड बाई फाइव कर दो, आपका निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन है। इसके बाद इस वाले क्वेश्चन को एक बार देखेगा कि यहाँ पर क्या कहा गया है। इसमें कहा गया है कि find the difference between the production of company P and T and the demand of company R and Q. मतलब हमसे कहा जा रहा है कि कंपनी पी और टी के उत्पादन तथा कंपनी आर और क्यू की मांग में कितना डिफरेंस यहाँ पर है। ठीक है, find the difference between the production of company P and T. अब देखो कंपनी पी ये है, कंपनी टी ये है, तो इनके प्रोडक्शन में कितना डिफरेंस है, ये पंद्रह सौ है और ये पैंतालीस सौ है। अब इन दोनों का डिफरेंस निकाल दो कितना है। देखो हमसे कहा जा रहा है पी और टी के उत्पादन, अच्छा पहले पी और टी का ऐड करके उत्पादन का टोटल निकाल लो, फिर आर और क्यू का हम निकाल देंगे, उन दोनों के बीच में डिफरेंस देखना है। तो मुझे पी और टी पैंतालीस सौ और पंद्रह सौ, ये कितना आ जाएगा छह हजार मुझे आ गया। ठीक है, छह हजार किसका आया, पी प्लस टी का, क्या हमने निकाला प्रोडक्शन। ठीक है, क्या आ गया प्रोडक्शन किसका, पी और टी का। फिर हमसे कहा गया कि आर और क्यू की डिमांड, आर और क्यू की डिमांड कितनी है सत्ताईस सौ और पैंतालीस सौ, तो ये कितना हो जाएगा चार हजार और दो हजार छह हजार और सात और पाँच बारह सौ, तो ये हो गया बहत्तर सौ। तो हमने क्या क्या निकाल दिया, आर और क्यू की डिमांड कितनी हमारी आ गई, ये आ गई बहत्तर सौ। ठीक है, अब आपको डिफरेंस निकालना है कि छह हजार और ये जो बहत्तर सौ, इन दोनों में डिफरेंस कितना है। सिंपल सा बारह सौ का डिफरेंस है और कुछ नहीं है। ठीक है, ओरल क्वेश्चन ये वाला भी गाइस बनेगा। ठीक है, तो ये थे हमारे प्रीवियस ईयर के जो है पूछे गए डीआई। आपको इस लिस्ट में और भी डीआई मिल जाएंगे, तो अपनी अच्छी प्रैक्टिस करिएगा। और current affairs funda के ऐप में जो Current Affairs का हमारा पूरा सेगमेंट है, इसमें इनरोल कर लेना, बहुत यूजफुल है।
और आपको एग्जामिनेशंस का लेटेस्ट ट्रेंड बिल्कुल यहाँ पर मिलेगा। Thank you so much, have a good day all of you once again, we will meet very soon guys, thank you once again.